नगर के मंदलेसवर रोड इस्थित एक किसान के खेट में कुए में तेंदो का सावक गिर गया जिसे वन्विभाग वा थैंक्यू फॉर नेचर के सदस्यों निकाला किसान दया नन्वाराडिया वा पप्पु वराडिया ने बताए कि सोमवार सुबा खेट पर आय तो कुए म से किसी जानवर की आवाज आई हमने कुए में जांक कर देखा तो कोई जानवर नहीं नजर आया लेकिन पानी में मूँ डूबा होने से उसे पहचान नहीं पाएं इसके बाद हमने कुए में से कच्रा निकालने के लिए बनाया गया टोकरा रस्ते से पान कर कुए में डाला पानी में डालने पर सावक उसमें आकर बैड गया जब हमने रस्ते से उसको थोड़ा उपर खीचा तब नजर आया कि वह तेंदुए का सावक है फिर हमने वन विभाग को सूचना दी संभवत रात में सावक कुए में गिरा होगा तेंदुए के सावक की उम्र 6 से 7 माह बताई जा रही है वन विभाग के अधिकारी एवं थैंक्यू नेचर टीम के सदस्वन नवीन चौधरी आदी ने लगभग 5 घंटे रस्क्यू कर सावक को निकाला वही कसरावत के नजदी खेत में तेंदुए की दस्तक से किसानों में डर का माहौल है ग्रामीडों का कहना है कि अभी खेतों में चने और गेहू की फसल लगी है जिसे पानी देने के लिए उन्हें रात में भी खेतों में जाना होता है ऐसे में जंगली जानवरों का डर सताने लगा है खरगोन के DFO प्रिसान कुमार ने बताया कि हमें सूचना मिली थी कि कसरावत के पास एक खेत में कुए में तेंदुए का सावक गिर गया है हमने तुरन टीम भेज कर उसे रेस्क्यू किया सावक लगभग सात माह का है उसका स्वात परिछन किया गया है वह पूरी तरह स्वास्त है फिर भी हमने उसे अपने निगरानी में रखा है तेंदुए के बच्चे को उसकी माह को ढूनने के बाद उसके पास छोड़ा जाएग छेत की नर्मदा पटी के गाउं में विगत कुछ वर्सों से तेंदुए की आमद हो रही है पूर्मे में ही छेत में तेंदुए पकड़े जा चुके हैं सौमवार को भी तेंदुए के सावक के पकड़े जाने से ये संभावना है कि मादा तेंदुए भी छेतर में ही होगी तेंद्यों के आमध होने के कारण किसानों को रात के समय में खेतों में जाने में परिशानी होती है आयायायायाय सब्सक्राइब को बने पना ये गोमाना ए हुतै नहीं के लिए गोमाना ए है लग सकता है, लग सकता है